नमस्कार दोस्तों आपका सौगत है आज की फ्रेश वीडियो में अगर आप लोगिंग के लिए वर्डप्रेस प्लेटफॉम का यूज करते हैं तो आज का वड़ी आपको बहुत हेलपफुल होने वाला है क्योंकि आज के अंदर मैं आपको 2019 का बेश्ट SEO प्लेगिंग के बा 2019 को मिला के कास करके ब्लोगिंग के अंदर बहुत सारी कॉंपटेशन बढ़ गई है तो इस केस में कहां की देखिए तो वर्डप्रेस यूज करना बहुत ही जरूरी है अब देखे मैं आपको लाई एक्जमबल बताता हूँ इसका बाद हम बात करेंगे इस यो के अंदर है तो यह जो हमने वेबसाट कर्स्टम प्लेफ़म के अंदर बनाई है इसके अंदर वर्डप्रेस नहीं है तो इसके अंदर हमें एस्यो करना है तो बहुत सारा कॉंप्लिकेटड वर्क करना पड़ेगा इसके साथ साथ इसके अंदर हमें बहुत सारा टाइम देन पड़ेगा अगर हम वर्डप्रेस का यूज करते हैं तो वर्डप्रेस देखिया हैं यहाँ पर हमने यूज करके रखा हैं तो वर्डप्रेस के अंदर ज़र्ष्ट एक प्लगिन की मद्दे से आप अपने कंप्लेट साथ के अंदर अप्लाई कर सकता हूं तो यह जो वर्डप्रेस आने के बाद आपका 80% काम है वह आसान हो गया है तो अब हम प्लगिन की बात करें तो जो आश्क्राइब आपको प्लगिन के बार में बतने वाला हूं इसका नाम है अस्यो प्रेस तो जैसे गूगल क के अंदर आपको सभी प्रकर का जो आपका वर्क हो जाता है इसके बाद मैं आपको बताना चाहते होगा यह कि सभी प्लगिन के बार में सिखाने के लिए बनाया है तो चलिए जो एक्सचाल विडियो स्टार्ट करते है तो आसके रोकम अदर हम जो साथ का यूज़ करेंगे इसका नाम है e-customer care.use एक micronis blog है इसके open plugin का use करेंगे तो समसे पहले तो देखिए जो ये वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताना चाहतू कि आपकी website के अंदर जो आपका ये website है wordpress के अंदर इसको आपको google webmaster tool के अंदर एड़ करना है इसके से पहले आपका dashboard open करने के बाद आपको जाना पड़ेगा plugin इसके बाद add new plugin और वहाँ जाके आसानी से आपको जो यहां पर आपको search box देखाए देगा वहां पर आपको लिखना है SEO press तो यह जो plugin है बिल्कुल free है वो आपके सामने आज आएगा देखे सबसे पहले प्लगिन आपको देखाए देगा अच्छे का से review है इसके बाद इसके अच्छे का से active installation है plugin इस्टोल करने के बाद आप इससे active कर देजे अब देखे सबसे पहले feature की बात करें तो इसके अं सबसे पहले तो यह automatically आपकी website के अंदर जितने भी problem है वो find करके देगा इसके notification center के अंदर तो यह सबी problem है अभी मेरे site के अंदर इसको मुझे fix करना है तो यह सबी जो जितने भी problem यहाँ पर आपको दिखाए देगे इसको आपको fix कर देना है इसके बाद यहाँ पर सबसे प बाद में बात करेंगे सबसे पहले देखिए इसके wizard के बारे बात करें तो यहाँ पर आपको start wizard पर क्लिक करना है तो जो इसका SEO configuration का wizard है वो आपके सामने आजाएगा सबसे पहले देखिए अगर जो आप पहले कि इस भी प्रकर का SEO plugin आपके site के अंदर आप यूज करते थे ज यहाँ पर आपको next step के ऊपर क्लिक करना है तो वहाँ पर आपकी website का configuration करना है सबसे पहले जो आपका step है इसके अंदर यह आपको पूछते है कि आपने title के business में क्या show करवाना जाते हो तो यहाँ पर देखिए है तो यहाँ पर हम वहीं लिख लेते है इस तरह से इसके बाद आपका title का format है इसके बाद यहाँ पर देखिए यह person का website यहतो और इसके बाद आपको पूस आथा है इसके बाद आपको यह सब भी information यहां पर fill up करनी है आपको यह सब कुछ information यहां पर देखा देखके तो जितनी भी जो info आपको यहां पर add करना है वोब कर लीजिए इसके बाद आपको यहां पर continue बटन पर क्लिक करना है इसके बाद का जो step है इसका नामें indexing अब देखे यह step की अंदर आपको बहुत ही जान रखना है इसके अंदर आपको पूस्टा जाता है कि क्या क्या जो आपके website के अंदर चीज़े हैं इसको आप Google के अंदर disable करना चाहते हो यहां कि किसी भी पर करकर के mistake करोगे for example यहां पर मैंने tick कर दिये तो जिने भी पोस्ट मेरे साइट के अंदर available है वो इसके अंदर शो यान कि search engine के अंदर शो नहीं होगी तो आपको किसी भी पर का changes नहीं करना है simple आपको continue बटन पर क्लिक कर दिना है इसके बाद है advance option तो इसके अंद किसी भी परकर के category को यह open करता है तो यह हमारे साइट तो यह हमारे सामने website open है तो इसके अंदर से में टेलेकॉम जो category है इसको access करोगा तो जैसे में टेलेकॉम category access करोगा तो आपको यूर के अंदर जानते नहीं वहाँ पर आपको लिखा होगा कि आपकी domain का नाम इसके इसके बाद सब कुछ आपका काम हो चुका है इसके बाद अगर आपको साइट में बगेर जो यहां से कनफिगर करना है तो option है लेकिन वह आप डारेक्ली डेशबूर के अंदर से भी कर सकते हैं तो फ्यू डेशबूर के आपका यहां पर जो configuration complete हो चुका है इसके बाद आप प्रक्सियों में और यहां पर सबसे पहले जो आपका setting है वो है title and metas तो यहां जाके आपको simple आपका जो title meta जिसको आप सिस्थरा से configure करना चाहते हो वह यहां पर कर सकते हो तो सबसे पहले देखिए आपका title इसके बाद meta description बगर है तो यहां पर जो आपके title के अंदर आपके search engine के अंदर वो आपको यहां पर पूश्चा जाता है इसके बाद single post tab इसके बाद जो archive टेक्सो इसके बाद category advance इसके अंदर बहुत सारे option available है तो इसके बाद के जो आपके का feature है वो है XML, HTML, side map अब देखिए अब यह जो मैं आपको feature बताऊंग तब आपको पता चले का कि यो कि automatically वो आपकी website के side map को Google search engine या तो webmaster tool के अंदर submit करता है तो इसके अंदर तो देखिए automatically होते है लेकिन अगर आप जो यहां पर यह plugin के मदद से Google को force करना चाहता हो कि जो आप हमारे side map को आपके search engine के अंदर पिंक कर लिजे तो इसके अंदर इसका manually option available है देखिए मैं आपको इसे highlight करके दिखा दे तो यह आपको दिखा देगा अब देखिए आपने किसी भी प्रकर का post publish के और आपको लगता है कि मुझे immediately इसको Google के अंदर इंडेक्स करवाना है तो यह option आपको यूज करना चाहे वैस्ट यह automatically आपकी website के side map को search engine के अंदर submit करता है using google webmaster tool लेकिन अग Google के अंदर देखिए आपको यहां पर देखा देगा कि इसके अंदर आपका side map है वो pink हो जाएगा तो यह इसकी खास बात है इसके बाद side map की बात करें तो इसके अंदर तो देखिए आपको देखिए आपको इसे enable रखना सब भी option अगर आप अपनी website के HTML side map enable करवाना चाहता हो तो यह भी option available है यहां पर देखिए आप इसे enable कर दीजिए save changes पर click कीजिए अब देखिए HTML side map की सरह से work करता है और क्या होता है और इसका benefit क्या होता है इसके बारे में बात करें तो जो हमारा website है हमने cross platform के अंदर बना है इसके अंदर हम HTML side map का use करते है और यह हमें बहुत ह helpful होता है Google के अंदर खास करके आपकी single pages को जो index करवाने में देखिए में enter को प्रॉस करवा तो आपको यहां पर दिखाए देगा कि complete हमारी जिदनी भी जो website के अंदर एक-एक single page available है वो यहां पर list करके देता है जो आपका HTML side में तो यह भी feature इसके अंदर जो advance map को मिलता है य इससे आप enable करके save changes पर click किजे तो आपका HTML site में यहां से enable हो जाएगा इसका जो special setting यहां पर available है आप जिस तरह से इसके अंदर setting करना चाहते हो order वेगरे वो यहां पर कर सकते हो तो यह हो गया site में यह plugin जो SEO के अंदर बिल्कुर नजा है तो आप अपने मुतबिक आपका time द देखे में आपको पहले भी बताया था कि आपको आपका जो वेबसाट है Google अंदर add करके रखना क्योंकि configuration करते time आपको इसका use करना पड़ेगा तो देखिए सबसे पहले तो आप generally करते क्या हो कि अगर आप directly यहां पर जो आपका Google अंदर करना चाहते हो यह plugin के अंदर option available है आपको यहां पर किसी भी प्रका third party plugin यूज़ करने के जरूत नहीं है Google अंदर जाना है इसके बाद admin पर जाना है जैसे आप admin पर क्लिकर को इसके बाद tracking info tracking code पर आपको क्लिक करना है तो यहां पर आपको tracking आपका ID मिलगा बस आपको simple यहीं यूज़ करना यह आपका tracking ID है चेक कर सकते हो इसके एक और खास feature है जिसके मद्दे से आपका काम और भी आसन हो जाता है वो यह है कि यह जो SEO plugin है वो आपको inbuilt GDPR friendly जो सब कुछ देता है for example देखिए हम बात करें तो अगर जो आपके साइट के अंदर गूगल एंटक का यूज़ करते हो तो गूगल एंटक करते हैं तो यह प्लगिंग के अंदर आप यह प्लगिंग के अंदर गूगल एंटक आप यूज़ करते हो तो देखिए आपको देखिए कि यहाँ पर GDPR का आप इसे जो एनेबल करना चाहा तो एनेबल कर दीजें इसके बाद यहाँ पर एक डिस्पले आप ऑटोमेटिक ल देखिए इसक अंदर एक सबका जो ओप्शन आता है ट्रमिंट कंडिशन वगिर हैं इसके बाद आपको यहाँ पर स्याव चैटिंग पर क्लिक कर देना है इसके बाद कर देंग है इसका नाम है एडवांस के अंदर जाकर आप यहाँ पर सेकुरिटी इसके बाद आपका बगर तो यह option यहाँ पर आपको available है इसका बाद tools की बात करें तो tools के अंदर जो बहुत अच्छे tools available है तो देखे आपको देखे देगा सबसे पहले तो इसका setting है कि अगर आपने इतना हड़ोर करके इसका setting कर दिया इसके बाद directly आप यहाँ पर export करोगे तो आपसे किसे भी प आपके साथ के अंदर old SEO plugin था इसका date यहाँ आप डाइक लिए रिट्राइव कर सकतों इसके बाद redirection, reset का option है वगएर तो आप मुझे comment करके बताए कि आपको यह जो SEO plugin कैसा लगा और एक बार आप इसे install करके एक बार try किजे इसको आप अच्छे तरह से configure किजे और इसे use कि तो आपको पाता है सलेगा कि यह plugin किस तरह से work करता है वैसा तो देखिए बिलकुल free है इसके free version के अंदर इतने तो future available है कि आपको इसका paid version purchase करने की ही जरूत नहीं है तो इसलिए मैं आपको यह वीडियो के अंदर सब कुछ बता है कि किस तरह से work करता है और कैसा plugin है तो I hope क जी दोस्तो आसका उडियो आपको पसंद आया होगा अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए साथो साथ हमारे चैनल को सब्क्राइब कर लेजिए ताकि आपको ऐसे helpful वीडियो मिलते रहे थाइम की परोशन ते चुड़ी